Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. आज आप सभी को पता है lower PCS mains 2019 की जो परीक्षा थी वो आयोजित की गई है और इसमें जो प्रथम पाली का पेपर था जिसमें सामान्य बुद्धि परीक्षण एवं जो जीएस थी वो आपसे पूछी गई है। तो हम यहाँ पर उसकी जो आंसर की है वो देखने वाले हैं। और आप लोगों ने अगर ये पेपर दिया है, एग्ज़ाम दिया है, तो आप जो अपने आंसर है वो चेक कर सकते हैं कि कितने आपके क्वेश्चन हैं वो सही हो रहे हैं। और अगर आपने पेपर नहीं दिया है तो आप इस पूरी वीडियो को देखें और जीएस के जो क्वेश्चन है उनका लेवल देखें कि कैसा है और उसका जो आंसर है वो भी आप जान लें अगर नहीं पता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम शुरू करेंगे सामान्य बुद्धि परीक्षण की जो क्वेश्चन है और इसमें जो डायरेक्ट आंसर है वो आपको बता दिया जाएगा। तो चलिए पहला जो सवाल है वो यहाँ पर आपको जो ग्राफ था वो दिया गया था और इसमें जो पहला सवाल था इसका आंसर होगा ए, ठीक है। पहले का होगा ए, दूसरे का होगा सी, ठीक, तीसरे का आंसर होगा, तीसरे का आंसर क्या है, तीसरे का भी यहाँ पर आंसर सी है यानी 1.48, ठीक। चौथे का आंसर आपका जो है, चौथे का आंसर है बी, ठीक है, चौथे का आंसर है बी यानी कि 110.48%। पांचवें का आंसर है आपका डी, ठीक है, पांचवें का आंसर आपका क्या है, डी। और छठवां जो क्वेश्चन है आपका उसकी बात करें तो छठवें क्वेश्चन का आंसर भी आपका डी है यानी कि 2, ठीक। सातवें प्रश्न का जो आपका आंसर है वो होगा सी यानी कि 24.82%। आठवें क्वेश्चन का जो आंसर है वो होगा बी यानी कि 1.34%, ठीक है, sorry 1.34, B correct answer होगा। नौवें का आपका जो आंसर है वो होगा डी यानी कि 2016, ठीक। और इसके बाद देखते हैं दसवां क्वेश्चन। दसवें क्वेश्चन का जो आंसर है वो है क्या है, दसवें क्वेश्चन का आंसर है डी यानी कि 4.23%। ग्यारहवें क्वेश्चन यानी कि कौन सा एक अन्यों से संबंधित नहीं है, तो इसका ग्यारहवें का आंसर है ए यानी कि हाथी, एलिफेंट, ठीक है, ये अलग है, काउगर, सिंह, तेंदुआ, इन सब से ये अलग है। ग्यारह के बाद बारहवां जो आपका क्वेश्चन है, बारहवें क्वेश्चन का आंसर है ए यानी कि 8। तेरहवें क्वेश्चन का आंसर है डी यानी कि ये जो डी दिया हुआ है, ठीक है। अगला देखिए 14, चौदहवां जो क्वेश्चन है, चौदहवें क्वेश्चन का आंसर होगा बी, ठीक, चौदहवें क्वेश्चन का आंसर होगा बी यानी कि 2 वर्ष। पंद्रहवां क्वेश्चन होगा, इसका आंसर है ए यानी कि 400। सोलहवां क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा बी यानी कि एल, ठीक है, बी इसका करेक्ट आंसर होगा सोलहवें का, ठीक है।
सत्रहवां क्वेश्चन है, इसका सत्रहवें का आंसर होगा सी, यानी कि प्रोग्राम, ठीक है। अट्ठारहवां दिया हुआ है, इसका आंसर है डी, यानी कि फाइव सिक्स सेवन थ्री एट और नाइन। अट्ठारह के बाद उन्नीस, उन्नीस नंबर का जो क्वेश्चन है इसका आंसर है सी, उन्नीस का आंसर होगा सी और बीस का जो आपका आंसर है वो होगा डी, ठीक है। चलिए अगला बीस के बाद इक्कीस नंबर का क्वेश्चन, और इक्कीस में ये पैराग्राफ दिए हुए हैं, तो इक्कीस का जो क्वेश्चन है इसका जो इक्कीस का आंसर है वो है ए, तो इक्कीस का आंसर होगा ए और बाईस का जो आंसर है वो होगा डी, ठीक है, सिक्सटी सेवन अनुपात में फाइव ज़ीरो, ठीक। और तेईस, तेईस का आंसर आपका है ए, यानी कि दस हज़ार, ठीक है। चौबीसवां क्वेश्चन, चौबीसवें क्वेश्चन का आंसर है सी, ठीक है, करेक्ट आंसर क्या है सी, यानी कि तीन। और पच्चीसवां क्वेश्चन का आंसर भी यहाँ पर सी ही है, यानी कि नाइनटीन नाइन्टी सेवन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है छब्बीसवां। अब यहाँ से जो आपकी जीएस है, सामान्य ज्ञान है, वो शुरू होती है। तो छब्बीसवां क्वेश्चन दिया है कि आपकी कक्षा में आपके बगल में बैठा आपका एक सबसे अच्छा दोस्त अचानक बीमार पड़ जाता है, उसे तेज बुखार है और सांस लेने में दिक्कत बता रहा है, उसकी शिकायत कर रहा है, तो आप क्या करेंगे? डर के मारे वहाँ से निकल जाएंगे कि कहीं आप भी बीमार ना पड़ जाएं, स्कूल के अधिकारियों को सूचित करेंगे ताकि तत्काल उपाय किया जा सके और आन, आप उसके माता-पिता को भी सूचित करेंगे, सी उसके माता-पिता को सूचित करेंगे ताकि वे आकर उसे स्कूल से ले जा सकें, या डी स्कूल अधिकारियों को सूचित करेंगे और उनका स्थान परिवर्तित करने के लिए कहेंगे। तो छब्बीस का जो करेक्ट आंसर होना चाहिए वो होगा बी, ठीक है, यानी कि स्कूल के अधिकारियों को आप सूचित करेंगे ताकि तत्काल कुछ उपाय किया जा सके उसकी बीमारी का, मतलब उसको दवा ववा दी जा सके जो भी है, और उ-, फिर उसके माता-पिता को सूचित किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो बी होगा छब्बीस का। सत्ताईसवां क्वेश्चन है कि स्पष्ट संदेश भेजने के लिए महत्वपूर्ण लिखना, बोलना, पढ़ना और शारीरिक हाव भाव जैसे कौशल डैश कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? तो सत्ताईस का जो क्वेश्चन है ये ए होगा, इसको संप्रेषण कौशल बोलते हैं, यानी कि कम्युनिकेशन स्किल, आप कैसे बात कर रहे हैं, कैसे पढ़ रहे हैं, कैसे बोल रहे हैं, ठीक है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, परीक्षा हॉल में प्रवेश करने से पहले आपके पीछे बैठने वाला आपका मित्र आपको ऐसे बैठने के लिए कहता है कि वह उन उत्तरों की नकल कर सके जो उसे नहीं आते हैं। आप सभी जानते हैं, आप सभी एग्जाम देते हैं, तो आप भी यही सोचते हैं कि आगे वाला कुछ दिखा दे शायद बन जाए, और आपने स्कूल टाइम पे भी ये किया होगा कि यार भाई थोड़ा दिखाओ ना, यार ये क्वेश्चन दिखाओ ना, ऐसे किया होगा या पहले भी बोल देते हैं। तो आपको उसमें क्या करना चाहिए? ए, आप उपकृत करेंगे क्योंकि वह आपका सबसे अच्छा दोस्त है।
बी, आपने दोस्त को विनम्रता से बताएंगे कि आप मदद नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपको पकड़े जाने और दंडित होने का डर है। सी, आप शिक्षक से शिकायत करेंगे कि वह आपको परेशान कर रहा है और उसे दंडित करवाएंगे। अगर ऐसा करेंगे तो फिर बाद में आप कूटे भी जाएंगे। अगला है डी, आप लिखना जारी रखेंगे जैसे कि आपने उसकी बात सुनी ही नहीं, इग्नोर करेंगे। तो फिर बाद में आपका दोस्त क्या बोलेगा एग्जाम के बाद कि मतलब ही हो गया, तुम तो सुन ही नहीं रहे थे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए 28 का? तो करेक्ट आंसर इसका जो होगा वो होगा बी, यानी कि अपने दोस्त को विनम्रता से बताएंगे कि पकड़े जाने का डर है, इतना स्ट्रिक्ट है और हो सकता है कि ना बता पाएँ, ठीक है। तो ये यहाँ पर करेक्ट आंसर होना चाहिए। चलिए अगला 28 के बाद उनतीस, उनतीसवें क्वेश्चन का आंसर है निम्न में से कौन सा लॉजिक बम के लिए सही है? तो करेक्ट आंसर 29 का क्या होगा? 29 का करेक्ट आंसर है बी, ठीक है, ये सभी जो हैं ये सही होंगे। अगला है 30, 30 का करेक्ट आंसर क्या है कि किसे आधुनिक कंप्यूटर का जनक माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन के अनुसार है वो चार्ल्स बेबेज करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 31, निम्न में कौन सा ब्लॉक डिवाइस नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो ये करेक्ट आंसर होगा रैम, यानी कि बी, 31 का बी। अगला है एसएसडी का पूर्ण रूप क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है? तो एसएसडी का जो फुल फॉर्म है वो क्या है? करेक्ट आंसर होगा सी, ठीक है, यानी कि सॉलिड स्टेट ड्राइव। चलिए 32 के बाद 33, तैंतीसवां क्वेश्चन है कि इंटरनेट में प्रोस-, प्रोसेस टू प्रोसेसर संचालन के लिए निम्न में से कौन सा प्रोटोकॉल प्रयोग करते हैं या होता है? तो 33 का जो करेक्ट आंसर है वो है डी, यानी कि ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल, ठीक है। 33 का क्या हो जाएगा? डी। चलिए अगला क्वेश्चन चौंतीस, चौंतीस है निम्न में से क्या वायरलेस संचार की गुणवत्ता को प्रभावित नहीं करता है? तो 34 का भी करेक्ट आंसर आपका डी होगा, यानी कि संयोजन। अगला है 35, 35 का करेक्ट आंसर है निम्न में से कौन सी निम्न पावर लोकल एरिया वायरलेस संचार तकनीकी है? तो 35 का करेक्ट आंसर होगा ए, यानी कि ब्लूटूथ, ठीक है। नेक्स्ट 35 के बाद 36वां क्वेश्चन, और 36वां क्वेश्चन है कि वह उद्योग जो खनिजों का उपयोग कच्चे माल के तौर पर करते हैं वो कौन से उद्योग कहलाते हैं? तो 36वें का करेक्ट आंसर है ए, यानी कि खनिज आधारित जो उद्योग होते हैं वो, ठीक है। अगला है निम्न में कौन सा सीआरटी का पूर्ण रूप है? तो फुल फॉर्म बताना है, सॉरी सीआरटी का, यहाँ पर आपको सीआरटी का फुल फॉर्म बताना है। तो 37वें का करेक्ट आंसर क्या होगा? डी, यानी कि कैथोड रे ट्यूब। अगला है 38, तो 38 का करेक्ट आंसर क्या होगा कि निम्न में से क्या बीआईओएस की भूमिका का वर्णन करता है? तो 38 का जो करेक्ट आंसर है वो होगा बी, यानी कि यह एक प्रोग्राम है जो रोम से निष्पादित होता है जब कंप्यूटर चालू होता है। अगला है 39 कि इसमें है the lower block in block mountain are, तो ये क्या है? तो इसका जो उनतालीस का करेक्ट आंसर है ये है डी, यानी कि ग्रावेन। ठीक है, चलिए द्रोणिका। अगला है उनतालीस के बाद चालीस, तो चालीसवां जो क्वेश्चन है इसका है कि लौह अयस्क की महत्वपूर्ण खदान कुद्रेमुख है, तो ये कहाँ पर है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है डी है, कर्नाटक। और ये आपसे कम्युनिटी टैब के माध्यम से भी क्वेश्चन पूछा गया था, अभी दो तीन दिन पहले आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था कि लौह अयस्क की जो कुद्रेमुख खान है वो कहाँ पर है, और सेम ऑप्शन यही सारे दिए गए थे और करेक्ट आंसर कर्नाटक है। ठीक है, चलिए अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग टेलीफोन, कंप्यूटर आदि का निर्माण करता है? तो कौन निर्माण करता है? इलेक्ट्रॉनिक्स, इस्पात, सूचना प्रौद्योगिकी या एल्यूमिनियम। तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा ये इलेक्ट्रॉनिक्स होगा। ठीक है, तो निर्माण कौन करता है, यहाँ पर निर्माण की बात हो रही है, तो टेलीफोन, कंप्यूटर ये सब कौन निर्माण करता है? इलेक्ट्रॉनिक्स। ठीक है, वैसे कंफ्यूजन इसमें सूचना प्रौद्योगिकी में भी है, लेकिन बात यहाँ निर्माण की हो रही तो इस अनुसार इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पर सही होगा। चलिए अगला है, निम्न श्रेणी का भूरा कोयला कहलाता है, तो बयालीस का जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा? बी। ठीक है, बयालीस का करेक्ट आंसर होगा बी, यानी कि लिग्नाइट। तैंतालीस, भारत के उत्तर पश्चिम भाग में निम्न में से किस एक के कारण शीतकाल के दौरान वर्षा होती है? तो किसके कारण उत्तर भारत, जो भारत के उत्तर पश्चिम भाग में वर्षा होती है, किसके कारण होती है? तो तैंतालीस का जो करेक्ट आंसर है ये है बी, यानी कि पश्चिमी विक्षोभ के कारण। ठीक है, चलिए अगला है तैंतालीस के बाद चवालीस, तो चवालीस नंबर क्वेश्चन है, मालविकाग्निमित्र पुस्तक किसने लिखी है? तो ये कालिदास जी ने लिखी हुई है। मालविका लड़की थी और अग्निमित्र इनके वो थे, समझ गए होंगे, तो इनकी लव स्टोरी चल रही थी जो कि कालिदास ने देखी और फिर उसी पे लव स्टोरी में ही ये जो बुक है वो लिख दी। ठीक है, अगला है, शुष्क मृदा जिसमें ठोस तथा छिद्र दोनों शामिल हैं का एक इकाई आयतन द्रव्य भार कहलाता है। तो पैंतालीस का जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा? तो पैंतालीस का करेक्ट आंसर होगा डी। ठीक है, अगला है छियालीस, तो छियालीस में क्वेश्चन है कि निम्न में से किन चट्टानों के स्तरों में खनिज निक्षेपित तथा संचित होते हैं? तो छियालीस का करेक्ट आंसर है ए, यानी कि अवसादी चट्टान। अगला है <coughs> सॉरी, देशांतरण डैश की आबादी की जनसंख्या विस्तार और संयोजन को बदल देता है। तो सैंतालीस का करेक्ट आंसर होगा सी। ठीक है, प्रस्थान तथा आगमन दोनों का क्षेत्र बदल देता है, क्योंकि जहां से लोग जाएंगे और जहां लोग आएंगे तो दोनों का वो चेंज हो जाएगा। ठीक है, अगला सैंतालीस के बाद अड़तालीस, लंदन से इंडियन सोशलिस्ट सोशियोलॉजिस्ट का प्रकाशन किसने किया था? तो इसका जो अड़तालीस का करेक्ट आंसर है ये होगा बी। ठीक है, 48 का करेक्ट आंसर होगा बी। तो 48 का यहाँ पर जो आंसर है श्यामजी कृष्ण वर्मा हो गया है। अगला है 49, इसमें है शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम क्या था? तो इसका जो शेरशाह सूरी थे इनका जो वास्तविक नाम था ये था सी, यानी कि फरीद। ठीक है, करेक्ट जो आंसर होगा ये होगा 49 का सी। 50वां क्वेश्चन है कि 1556 में पानीपत का द्वितीय युद्ध किसके मध्य लड़ा गया था? तो पानीपत का जो दूसरा युद्ध था ये अकबर और हेमू, मतलब अकबर की तरफ से बैरम खां और हेमू यानी कि हेमचंद्र विक्रमादित्य इसमें लड़े थे। ठीक है, अगला है 1908 में मुजफ्फरपुर में न्यायाधीश किंग्सफोर्ड की हत्या करने का प्रयास किसने किया था? तो इक्यावन का जो करेक्ट आंसर है ये ए है, यानी कि प्रफुल्ल चाकी तथा खुदीराम बोस। चलिए इक्यावन के बाद बावनवा क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मॉनफोर्ट सुधारों की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा मॉनफोर्ड का करेक्ट आंसर बावन का क्या होगा? सी, यानी कि केंद्र तथा रियासतों के मध्य शक्ति का विभाजन एवं रियासतों में द्विशासन दोनों। तिरपन इसका आंसर है गांधी के सत्याग्रह के सिद्धांत के संदर्भ में निम्न में से क्या सत्य नहीं है? तो क्या सत्य नहीं है? ए किसी सजा का प्रतिकार नहीं करना, बी अहिंसा, सी परहेज, डी सत्यता। तो तिरपन का जो करेक्ट आंसर है ये है सी, परहेज ऐसा कुछ नहीं था। ठीक है, तो इसमें सी करेक्ट आंसर होगा। तिरपन के बाद चौवन, चौवन है चंपारण सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो चौवन का जो करेक्ट आंसर है ये होगा सी, यानी कि महात्मा गांधी ने। अगला है पचपन, पूना समझौता 1932 इनमें से किनके मध्य एक करार था, किनके मध्य हुआ था ये? तो पचपन का जो करेक्ट आंसर है ये होगा ए, यानी कि अंबेडकर और गांधी के बीच। चलिए पचपन के बाद छप्पन, वर्ष 2020-21 में भारत का कुल स्टील निर्यात कितना हुआ है? तो छप्पन का जो करेक्ट आंसर है ये होगा बी, यानी कि 10.7 मिलियन टन। अगला है संतावन कि आर्थिक सर्वेक्षण किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी, यानी कि वित्त मंत्रालय के द्वारा। चलिए अगला सवाल है अंठावन के बाद उनसठ, सॉरी अंठावन, दस रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है, किसके सिग्नेचर होते हैं? तो अंठावन का करेक्ट आंसर होगा आरबीआई गवर्नर। याद रखिएगा जो एक रुपए का नोट होता है उस पर जो है वित्त सचिव होता है उसके हस्ताक्षर होते हैं। ठीक है, बाकी जो नोट हैं आपके उसमें आरबीआई के गवर्नर के होते हैं। अगला है निम्न में से बैंक और उनके उद्देश्य का कौन सा संयोजन सही है? तो उनसठ का जो करेक्ट आंसर है ये हुआ ए आरआरबी, यानी कि कृषि अर्थ प्रबंध। ठीक है, कौन सा सही नहीं है, सॉरी कौन सा सही नहीं है, तो करेक्ट होगा ए आरआरबी, कृषि अर्थ प्रबंध, ये सही नहीं है। चलिए उनसठ के बाद अगला है साठ, साठ है, सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य किस आयु समूह के बच्चों में शिक्षा को प्रोत्साहित करना था? तो साठ का जो करेक्ट आंसर है ये होगा ए, छः से चौदह वर्ष। इकसठ, कौन सा संगठन ऑपरेशन ग्रीन को कार्यान्वित करता है? तो इकसठ का करेक्ट आंसर है डी, यानी कि नाफेड। इकसठ के बाद बासठ, निम्न में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक श्रम अवशोधक क्षेत्र है? तो बासठ का जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा आपका डी, यानी कि प्राथमिक क्षेत्र। अगला है, मानव पूंजी में निवेश किसके द्वारा किया जा सकता है? तो तिरसठ का जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा बी, यानी कि सभी के साथ, सभी में, शिक्षा, चिकित्सा, देखरेख, प्रशिक्षण, इन सभी में। अगला जो है, अगला है एन एफ डब्ल्यू पी का मतलब क्या है, तात्पर्य क्या है? तो चौंसठ का जो करेक्ट आंसर है ये होगा डी, यानी कि national food for work programme. ठीक है, अगला है पैंसठ कि राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो पैंसठ का जो करेक्ट आंसर है ये होगा बी, यानी कि राज्यपाल, आप सभी जानते हैं। चलिए पैंसठ के बाद छाछठ, छाछठ का करेक्ट आंसर है कि भारतीय संविधान की दी गई निम्न अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून संबंधित प्रावधान सम्मिलित है। तो दल बदल किसमें है? तो छाछठ का करेक्ट आंसर जो होगा डी, दसवीं अनुसूची में। छाछठ के बाद अगला क्वेश्चन है सड़सठ। तो सड़सठ क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में संघवाद निम्न में से किस देश से लिया गया है? तो संघवाद कहाँ से लिया गया है? फेडरलिज्म। तो सड़सठ का जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा बी, यानी कि कनाडा से। ठीक है, अड़सठ है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है यहाँ पर। तो इसमें जो कूट है वो आपको मिलान करना था कि करेक्ट कूट क्या होगा। तो करेक्ट कूट के लिए आपको यहाँ पे देख सकते थे कि डी का तो चौथा ही होने वाला है और ए का पंद्रह, यानी कि दो। तो यहाँ से आप करेक्ट जो कूट है वो मिला सकते थे अड़सठ नंबर क्वेश्चन का। तो जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका बी, यानी कि दो तीन एक चार। ठीक है, चलिए अड़सठ के बाद उनसठ, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? तो बच्चे बच्चे को पता रहता है ये तो कि 9 दिसंबर 1946 को। अगला है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना का मूल उद्देश्य डैश सुरक्षित करना था, क्या था? तो 70 का जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा डी। ठीक है, व्यक्ति की गरिमा तथा राष्ट्र की एकता तथा अखंडता को। ठीक है, 70 के बाद इकहत्तर, निम्न में कौन सा एक वह मुख्य सिद्धांत है जिस पर संसदीय प्रणाली संचालित होती है? तो क्या है ये? तो इकहत्तर का जो करेक्ट आंसर है ये होगा ए, यानी कि कार्यपालिका का विधायकी के प्रति उत्तरदायित्व। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है 71 के बाद 72। तो 72 में करेक्ट है, भारत देश, भारत जैसे देशों के लिए उपयुक्त संघवाद का श्रेष्ठ स्वरूप क्या है? तो बहत्तर का जो करेक्ट आंसर है ये होगा ए। ठीक है, बहत्तर का करेक्ट आंसर होगा ए। अगला है तिहत्तर, निम्न में से कौन संसद सदस्यों की अपेक्षा अयोग्यता के संबंध में निर्णय लेता है? तो कौन लेता है? तो तिहत्तर का जो करेक्ट आंसर है ये होगा सी, यानी कि भारत के राष्ट्रपति। ठीक है, चलिए तिहत्तर के बाद चौहत्तर, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान हमारे राज्य में निम्नलिखित में से किस जिले में है? तो ये कहाँ है? ये सबको पता है, लखीमपुर खीरी में है। ठीक है, चौहत्तर के बाद अगला क्वेश्चन है पचहत्तर। पचहत्तर, आम की लंगड़ा किस्म हमारे राज्य के निम्न में से किस जिले में पाई जाती है? तो पचहत्तर का जो करेक्ट आंसर है ये है डी, यानी कि सॉरी बनारस में। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? डी, बनारस। अगला है, निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है, कौन सा इसमें से सही नहीं है, मैच नहीं कर रहा है? तो जो मैच नहीं कर रहा है ये छिहत्तर का है सी, परमाणु विद्युत संयंत्र, ये लखनऊ में नहीं है। बाकी जो आर्टिफिशियल लिम्स है ये कानपुर में बनते हैं, ग्लास फैक्ट्री ये इंडस्ट्री फिरोजाबाद में है और डीजल लोकोमोटिव बनारस में। ठीक है, चलिए सतहत्तर, जनगणना 2011 के अनुसार राज्य के सर्वाधिक और न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले कौन-कौन से हैं? तो सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या है वो इलाहाबाद की है और सबसे कम महोबा की है। ठीक है, चलिए सतहत्तर के बाद अठहत्तर, फयाज खान द्वारा स्थापित रंगीला घराना किस स्थान पर है? तो ये आगरा में है रंगीला घराना। ठीक है, अठहत्तर के बाद उन्यासी, सेवेंटी नाइन नंबर का जो क्वेश्चन है, एक व्यक्ति की ईमानदारी, सम्मान, न्याय और दूसरों की मदद करना सभी डैश हैं, क्या है ये? तो ये एक नैतिक मूल्य है। ठीक है, कार्य मूल्य नहीं है, वित्तीय मूल्य नहीं है, करेक्ट आंसर ए होगा। अगला है डैश महिलाओं को सामाजिक और आर्थिक रूप से सशक्त बनाने में मदद करता है, तो क्या मदद करता है? तो अस्सी का जो करेक्ट आंसर है ये होगा ए। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या होगा? ए, महिलाओं को शिक्षित करना। तो महिलाओं को शिक्षित करना महिलाओं को सामाजिक और आर्थिक रूप से सशक्त बनाने में मदद करता है। ठीक है, घरेलू काम में अवसर प्रदान करेंगे तो इससे महिलाएं सशक्त कैसे होंगी? ठीक है, और ये सब दिए हुए हैं। अगला है इक्यासी, नेता को हमेशा क्या होना चाहिए? ए, उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए नेतृत्व करना चाहिए, तो यहाँ पर यही सही आंसर होगा। बाकी तो तम, बाकी तो सारे एकदम बेकार आंसर है। और अगर ऐसा कोई मानता है तो वो निश्चित तौर पर इस टाइम का नेता होगा, अगर बी सी डी में से कोई मानता है। चलिए इक्यासी का है, इक्यासी के बाद बयासी, बयासी का है टेक्साफोन कीटनाशक डैश के रूप में कार्य करता है, तो बयासी का जो करेक्ट आंसर है ये है सी, यानी कि उदरविष। ठीक है, तो बयासी का करेक्ट आंसर है सी। तिरासी, निम्न में से किस संकेतिक जैविक खाद में फास्फोरस की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो तिरासी का करेक्ट आंसर होगा बी, यानी पक्षी गवानो। ठीक है, तिरासी के बाद चौरासी, निम्न कंद फलों में किसे गरीब का मित्र कहा जाता है? तो गरीब का जो मित्र होता है ये आलू, आलू भूज के खा लेता है गरीब, है ना, रोटी के साथ। चलिए अगला है, निम्न में से कौन सा एक वृद्धि अवरोधी नहीं है? तो वृद्धि अवरोधी जो नहीं है वो है ए, मेलाइक हाइड्राजाइड। ठीक है, बाकी ये सभी हैं। अगला है, पचासी के बाद छियासी, छियासी नंबर के क्वेश्चन में है कि निम्न में से कौन सी फसल प्रायः पर प्रायः पर परागित होती है? तो छियासी का जो करेक्ट आंसर है ये होगा बी, यानी कि सोरघम। ठीक है, नेक्स्ट, बोर्दो मिश्रण डैश द्वारा खोजा गया। तो सतासी का जो करेक्ट आंसर है ये है डी, यानी कि प्रोफेसर मिलर डेड। ठीक है, नेक्स्ट अट्ठासी, आलू पर्ण वेलन विषाणु डैश द्वारा प्रेषित होता है। तो अट्ठासी का जो करेक्ट आंसर है ये है बी। ठीक है, नवासी, निम्न मशरूम प्रकारों में से कौन सा एक भारत के कुल उत्पादों में प्रमुख योगदान करता है? तो नवासी का जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा डी। ठीक है, एक मिनट, अट्ठासी नहीं बताया है, अट्ठासी का जो करेक्ट आंसर है ये यहाँ पर बी हो जाएगा। ठीक, और नवासी एटी नाइन इसका जो करेक्ट आंसर है ये यहाँ पर डी हो जाएगा, white button mushroom. Next ninety, किस भारतीय राज्य में एशिया का सबसे लंबा द्रुत गति परीक्षण मार्ग नेट्रैक्स अनावृत हुआ है? तो ये कहाँ हुआ है? ये मध्य प्रदेश में हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट, अंतः प्रजनन अवनति ज़्यादातर इसमें अवलोकित होती है। तो इक्यानवे का जो करेक्ट आंसर है ये होगा ए, यानी कि स्वपरागित फसल। नेक्स्ट, निम्न में से किस देश में पेपल ने संयुक्त राज्य अमेरिका के बाहर क्रिप्टो करेंसी सेवाओं का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विस्तरण शुरू किया है? तो बानवे का जो करेक्ट आंसर है ये क्या होगा? तो बानवे का जो करेक्ट आंसर है ये है ए, यानी कि यूनाइटेड किंगडम। तिरानवे, निम्न में से कौन सी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन डीएनए आधारित वैक्सीन है? तो तिरानवे का करेक्ट होगा डी, यानी कि जायकोव डी। ठीक है, तिरानवे के बाद नेक्स्ट चौरानवे, बिजनेस ब्लास्टर्स प्रोग्राम किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने लॉन्च किया है? तो चौरानवे का जो करेक्ट आंसर है ये है ए, ठीक है, यानी कि दिल्ली ने। अगला है, किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्ग पर आईएएफ एयरक्राफ्ट के लिए भारत की सर्वप्रथम आपातकालीन लैंडिंग सुविधा निर्मित हुई है? तो आपातकालीन लैंडिंग सुविधा जो है तो ये राजस्थान में हुई है। ठीक है, बी का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर, सॉरी बी करेक्ट आंसर होगा राजस्थान पंचानवे का। नेक्स्ट, सुजला एक हंड्रेड दिवसीय अभियान किस मंत्रालय ने प्रारंभ किया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है छियानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा डी, यानी कि जल शक्ति मंत्रालय। इसके बाद संतानवे, विश्व रोगी सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो संतानवे का जो करेक्ट आंसर है ये है सी, यानी कि सत्रह सितंबर। ठीक है, और सत्रह सितंबर को किसका जन्मदिन होता है आप सभी जानते हैं, विश्व जो हम लोग बेरोजगार दिवस मनाते हैं। चलिए अगला है, तेरहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की वर्चुअली अध्यक्षता किसने की है? तो अंठानवे का होगा यहाँ पर डी, यानी कि नरेंद्र मोदी ने। निन्यानवे, प्रतिष्ठित ten year Dubai golden visa प्राप्त करने वाला विश्व में प्रथम प्रोफेशनल गोल्फर कौन बना है? तो निन्यानवे का जो करेक्ट आंसर है ये है सी, जीव मिल्खा सिंह, ठीक है। और अगला है लास्ट, पैरालंपिक्स में दो पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? तो ये है आपकी अवनी लखेरा, यानी कि डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, अवनी लखेरा। तो ये थे प्रथम पाली में जो आपका पेपर हुआ था उसकी आंसर की और सारे क्वेश्चन। तो thank you, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आपको किसी क्वेश्चन में कंफ्यूजन लगता है या कोई कंफ्यूजन लगता है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से बता सकते हैं, ठीक है। चलिए thank you.